इस एडिटोरियल में हम बात करेंगे पंजाब के संबंध में कांग्रेस की स्थिति। द फेडिंग पैट्रियार्क। देखो, फेड होने का मतलब होता है एक तरीके से जैसे रंग है वह फीका पड़ जाए, तो फेडिंग का मतलब है कम होता हुआ, धुंधला पड़ता हुआ। पैट्रियार्क, पैट्रियार्क का मतलब होता है male leader of a family, कि भाई कोई भी एक ग्रुप है या कोई परिवार है उसका जो मुखिया होता है उसको हम बोलते हैं पैट्रियार्क। तो आप ये कह सकते हो कि अब तक जो आप कह सकते हो जो पंजाब है उसमें जो स्थिति चली आ रही थी कांग्रेस के संबंध में ना, उसमें परिवर्तन आ रहा है। The Congress has set in motion. Set in motion का मतलब होता है किसी चीज़ की शुरुआत कर देना। A series of events in Punjab, कि पंजाब में कुछ ऐसी बातों की शुरुआत कांग्रेस ने कर दी है that it can no longer control, मतलब कुछ ऐसी बातें कांग्रेस के द्वारा पंजाब में शुरू कर दी गई हैं जिन्हें अब कांग्रेस कंट्रोल नहीं कर सकती। Former Punjab chief minister Amarinder Singh, पूर्व, फॉर्मर का मतलब होता है पूर्व, कि भाई पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह हैज अनाउंस्ड, उन्होंने घोषणा कर दी है क्या प्लान्स, अपने प्लान्स उन्होंने बता दिए हैं, क्या उनकी योजनाएं हैं कि वे क्या करने वाले हैं। To launch a new political outfit. Outfit का मतलब होता है संगठन, कि वे एक नया राजनीतिक संगठन लॉन्च करने वाले हैं, एक नया राजनीतिक संगठन की घोषणा करने वाले हैं। एंड एक्सप्लोर, एक्सप्लोर का मतलब होता है संभावनाएं तलाशना। An arrangement with the BJP, और मिस्टर अमरिंदर सिंह जो हैं वे बीजेपी के साथ भाई क्या कुछ संभावनाएं हो सकती हैं, क्या गठबंधन हो सकता है, है ना, उसकी जोड़ तोड़ में लग गए हैं। अहेड ऑफ के पहले, के पूर्व, next year's assembly election in the state, कि ahead of next year's assembly election in the state, कि भाई अगले साल पंजाब में जो विधानसभा चुनाव होने हैं उसके पहले बीजेपी के साथ क्या एग्रीमेंट हो सकता है, उस संभावनाओं को तलाशने में मिस्टर अमरिंदर सिंह लग गए हैं। The VJ the BJP is warming up to the idea. देखो वार्म अप का मतलब होता है अपने आप को प्रिपेयर करना। The BJP is warming up to the idea, जैसे आप एक्सरसाइज करने के पहले अपने आप को वार्म अप करते हो ना, तो भाई बीजेपी भी इस बात पर विचार कर रही है। The proposed new party and its partnership with the BJP, तो मिस्टर अमरिंदर सिंह की जो प्रस्तावित नई पार्टी है and its partnership with the BJP, और इस नई पार्ट, पार्टी की बीजेपी के साथ साझेदारी, is an act of is an act of expediency and opportunism. देखो एक्सपेडियंसी का मतलब होता है सहूलियत, भले ही वो चीज़ गलत हो लेकिन एक तरीके से आप कह सकते हो कि मतलब वो आपके लिए सुगम है, प्रैक्टिकल है वो चीज़, है ना, भले ही वो गलत हो सकती है।
Is an act of expediency and opportunism of high order by both sides. तो एडिटोरियल क्या कहता है कि मिस्टर अमरिंदर सिंह की जो नई पार्टी है और अगर बीजेपी ये एक साथ में आती हैं तो इस एक्ट को हम क्या कह सकते हैं, है ना, इस एक्ट को हम बोल सकते हैं एक्सपेडियंसी। एक्सपेडियंसी का मतलब है कि भाई एंड अपॉर्चुनिज्म, अवसरवाद ऑफ हाई ऑर्डर, इसे हम उच्च लेवल का अवसरवाद और एक्सपेडियंसी कह सकते हैं ना। एक्सपेडियंसी का मतलब है सहूलियत, कि भाई कोई चीज़ आपको लग रहा है कि भाई ये काम प्रैक्टिकल है, भले ही वो गलत हो तो इसको कर लेते हैं, बाय बोथ साइड। तो दोनों पक्षों की तरफ से आप कह सकते हो कि भाई वे दोनों पक्ष क्या चाह रहे हैं, इस अवसरवाद का फ़ायदा उठाना चाह रहे हैं और भले ही ये काम गलत हो लेकिन वे अपना फ़ायदा इसमें देख रहे हैं। The Congress had forced Mister Singh to quit. देखो क्विट का मतलब क्या होता है, क्विट कर देने का मतलब होता है छोड़ देना। As the chief minister in September, कि कांग्रेस ने कैप्टन अमरिंदर सिंह को जो है मजबूर किया, फोर्स किया कि भाई वे मुख्यमंत्री के रूप में अपने पद को छोड़ दें। ब्रिंगिंग, लाते हुए, an abrupt end, abrupt end का मतलब होता है अचानक से समाप्त कर देना किसी चीज़ को, है ना, अब्रप्ट अचानक से, end to his role at the helm of, at the helm of का मतलब होता है एट द कंट्रोल ऑफ, है ना, at the helm of party affairs का मतलब है मामले, इन द स्टेट, कि कांग्रेस पार्टी के जो भी मामले हैं, है ना, उनको मतलब जो भी कंट्रोल करता है, तो वहाँ पर क्या देखने को मिला मैं, bringing an abrupt end to his role, कि कैप्टन अमरिंदर सिंह का जो भी रोल है, कैप्टन अमरिंदर सिंह का रोल क्या था अब तक कांग्रेस पार्टी में, वे पंजाब में जो थे आप कह सकते हो कि कांग्रेस को कंट्रोल करते थे, है ना, एक तरीके से जो कांग्रेस की यूनिट है पंजाब में वो उनके कंट्रोल में थी। तो अचानक से उनका क्या किया, उनको जो है बिल्कुल समाप्त कर दिया ना, अब्रप्ट का मतलब अचानक से और एंड को मतलब है समाप्त कर दिया ना। The reasons for his removal were not just. देखो जस्ट का मतलब होता है न्यायोचित, है ना, एकदम उचित, कि भाई the reason for his removal, कि भाई उनको जो रिमूव किया गया, उनको जो हटाया गया कैप्टन अमरिंदर सिंह को, तो उनके हटाने के जो रीजंस थे, जो कारण थे, वे उचित नहीं थे। But his decision to quit the party that he has been associated with for four decades, लेकिन मिस्टर कैप्टन अमरिंदर सिंह ने जो डिसीजन लिया, क्या उस पार्टी को छोड़ने का जिस पार्टी से वे पिछले चार दशक से जुड़े रहे हैं, फोर डिकेड चार दशक, हैज़ बीन एसोसिएटेड, यानी कि कैप्टन अमरिंदर सिंह जो कि कांग्रेस पार्टी से पिछले चार दशक से जुड़े रहे हैं, उस पार्टी को छोड़ने का उनका डिसीजन जो था, वो डिसीजन क्या बताता है? वो डिसीजन ये कहता है, says something unflattering about Mister Singh. Unflattering का मतलब है यहाँ पे अनफेवरेबल, कि भाई ये डिसीजन जो है मिस्टर सिंह के बारे में सही नहीं कहता है ना, एक तरीके से अनफेवरेबल है ना, कि मतलब आप कह सकते हो कि भाई उनका डिसीजन को भी हम सही नहीं कह सकते।
That he could think of joining hands with the BJP, यह बात की, देखो दैट से कोई भी सेंटेंस शुरू होता है उसका मतलब होता है यह बात की, he could think of joining hands with the BJP, कि वे ऐसा सोच सके, वे बीजेपी से हाथ मिलाने के बारे में सोच सके, विदाउट बैटिंग एन आईलिड, बिना पलक झपकाए। ये जो शब्द आया ना बैटिंग एन आईलिड, आईलिड होती है आपकी पलक, विदाउट बैटिंग एन आईलिड का मतलब होता है पलक को झपकाना, कि यह बात कि वे बिना पलक झपकाए बीजेपी के साथ हाथ मिलाने के बारे में सोच सके, ऑल्सो शोज, ये इस बात को दिखाता है that there is little more than a sense of entitlement in his politics. देखो एंटाइटलमेंट का मतलब होता है हकदार होना किसी चीज़ के, हकदारी। A sense of entitlement in his politics, कि भाई मिस्टर कैप्टन अमरिंदर सिंह को क्या लगता है कि भाई राजनीति के क्षेत्र में कांग्रेस में वे पंजाब में हकदार थे हाईएस्ट पोस्ट के, लेकिन बीजेपी के साथ हाथ मिलाना दिखाता है कि भाई मामला कुछ और भी आगे है, that there is little more, है ना, कि भाई मामला इतना ही नहीं है खाली, इज लिटिल मोर, ये थोड़ा और ज़्यादा है, than a sense of entitlement in his politics, कि भाई सिर्फ उनकी हकदारी से जुड़ा हुआ मामला नहीं है, मामला कुछ और भी है। The captain has been a central character in Congress politics, कि कैप्टन अमरिंदर सिंह जो हैं वे एक आप कह सकते हो सेंट्रल करेक्टर रहे हैं ना, बहुत ही आप कह सकते हो मुख्य व्यक्ति रहे हैं इन कांग्रेस पॉलिटिक्स, कांग्रेस की राजनीति में। पर्टिकुलरली खास करके in the years following the rise of the BJP in 2014, कि 2014 में बीजेपी के उदय, है ना, यहाँ पे राइज का मतलब उदय, 2014 में बीजेपी के उदय के बाद के जो साल रहे उन सालों के दौरान कांग्रेस पॉलिटिक्स में बहुत अहम व्यक्ति रहे captain Amarinder Singh. He led the party, यहाँ लेड से मतलब है प्रतिनिधित्व करना, टू विक्ट्री जीत, इन पंजाब इन 2017 इन 2019। तो 2017 और 2019 में जो चुनाव हुए उन चुनाव में उन्होंने कांग्रेस पार्टी को पंजाब में जीत दिलाई। The Congress performance in the Lok Sabha polls, कि कांग्रेस पार्टी का जो प्रदर्शन था लोकसभा चुनाव में इन द स्टेट्स पंजाब राज्य में, वाज आउटस्टैंडिंग, वो बहुत ही ज़बरदस्त था। आफ्टर ऑल दैट, इन सब के अलावा mister Singh has chosen to cap his long political career. देखो टू कैप इसका मतलब होता है क्लाइमैक्स पे पहुंचाना किसी चीज़ को, है ना, ये वर्ब के रूप में इस्तेमाल हुआ है यहाँ पे ना। कैप का मतलब होता है किसी भी चीज़ को एक उचित कंक्लूजन पे लेके आना, है ना। एक आप कह सकते हो कि भाई किसी चीज़ को क्लाइमैक्स पे पहुंचाना। तो इन सब के बाद में मिस्टर सिंह ने इस बात को चुना क्या, to cap his long political career by sleeping with the enemy. यहाँ स्लीपिंग विथ द एनिमी से मतलब है दुश्मन के साथ हाथ मिलाना, है ना। बीजेपी पार्टी को आप कह सकते हो कांग्रेस की दुश्मन। तो एडिटोरियल कहता है कि भाई चार दशक तक वे कांग्रेस के साथ जुड़े रहे और इतनी बड़ी बड़ी उपलब्धियाँ उन्होंने जो है कांग्रेस के लिए अचीव करवाई। 2017-2019 के चुनाव जितवाने में कांग्रेस को उनका अहम रोल रहा और इन सब के बावजूद मिस्टर सिंह ने अपने पॉलिटिकल कैरियर को, अपने राजनीतिक कैरियर को किस तरह से समाप्त किया, किस तरह से क्लाइमैक्स पे पहुंचाया, by sleeping with the enemy. एक आप कह सकते हो दुश्मन के साथ में हाथ मिलाकर, है ना। The BJP is a marginal player in Punjab. Marginal का मतलब है मामूली, प्लेयर इन पंजाब, कि भाई पंजाब में बीजेपी की उतनी ज़्यादा पकड़ नहीं है ना, बहुत ही मामूली प्लेयर है बीजेपी पंजाब में। एंड द ऑनगोइंग, ऑनगोइंग का मतलब है जो जारी है, कंट्रोवर्सी का मतलब है विवाद, ओवर किस बात को लेकर विवाद जारी है पंजाब में। Three farm laws has further, further का मतलब है और ऐड करना किसी चीज़ को, एलिनेटेड, एलिनेट का मतलब होता है पृथक कर देना, अलग कर देना किसी चीज़ को। It from the entrenched, entrenched का मतलब होता है इस्टेब्लिश्ड, स्थापित, farming communities in the state, कि भाई पंजाब राज्य में जो विभिन्न कृषि समुदाय हैं, है ना, वे आप कह सकते हो बीजेपी से और ज़्यादा अलग हो गए हैं, बीजेपी से और ज़्यादा दूर हो गए हैं। किसके कारण? ये जो ऑनगोइंग विवाद है ना, ये जो चल रहा है विवाद, किस बात को लेकर कि तीन कृषि कानूनों को लेकर जो विवाद जारी है, उस जारी विवाद ने क्या किया है, फर्दर एलिनेटेड इट, उसने पंजाब को और ज़्यादा पृथक कर दिया है। किस चीज़ से? फ्रॉम द एंट्रेंच्ड, स्थापित आप कह सकते हो farming communities in the state, कि भाई जो भी कृषि समुदाय हैं पंजाब राज्य में वे बीजेपी से और ज़्यादा दूर हो गए हैं इन कृषि कानूनों के प्रति जो विरोध हो रहा है उसके कारण। द डिबेट, विवाद, ऑन द मेरिट्स का मतलब है गुण, of the farm laws apart, the debate on the merits of the farm laws apart, कि भाई इनके अलावा, कि भाई आप कह सकते हो कि भाई इस पर हम विवाद कर सकते हैं कि ये जो किसान कृषि कानून है इनमें क्या गुण है, क्या है ना, इनमें इनकी विशेषता क्या है, इनके गुण क्या है, इनको अपार्ट है ना, इनके अलावा the BJP also questioned the patriotism. Patriotism का मतलब होता है देशभक्ति। The BJP also questioned the patriotism of the protesters, कि भाई ये बात तो है ही कि फार्म लॉस जो हैं ये मतलब उचित हैं या अनुचित हैं, इनको तो आप एक तरफ रख दो, लेकिन साथ ही साथ बीजेपी ने सवाल खड़ा किया है जो विरोध प्रदर्शन करने वाले हैं, जो प्रोटेस्टर्स हैं, उनकी देशभक्ति पर बीजेपी ने सवाल खड़ा किया है।
The party is now hoping for an outreach to the Sikh farmers. अब बीजेपी पार्टी जो है उम्मीद कर रही है फॉर एन आउटरीच, आउटरीच का मतलब होता है पहुंचना, to the Sikh farmers through, कि भाई जो सिख किसान हैं उन तक पहुंचने का प्लान बीजेपी पार्टी बना रही है। किस माध्यम से? थ्रू, किस माध्यम से? अ पार्टनरशिप, एक साझेदारी के माध्यम से, विथ द कैप्टन, है ना, कि भाई कैप्टन अमरिंदर सिंह के साथ हाथ मिलाकर और बीजेपी जो है क्या करने की कोशिश कर रही है, सिख फार्मर्स तक पहुंचने की कोशिश कर रही है। Whether it can offer any compromise, देखो कॉम्प्रोमाइज़ का मतलब क्या होता है? कॉम्प्रोमाइज़ का मतलब होता है एक तरीके का समझौता। It can offer any compromise that the farmers might find palatable remains to be seen. तो एडिटोरियल क्या कहता है कि क्या बीजेपी अगर कैप्टन अमरिंदर सिंह के साथ हाथ मिला लेती है तो फिर क्या बीजेपी कोई ऐसा ऑफर दे पाएगी, है ना, क्या कोई एक ऐसा समझौता निकल पाएगा जिससे कि जो किसान हैं वे जो है उसको एक्सेप्ट कर सकें। देखो पैलेटेबल का मतलब होता है एक्सेप्टेबल, है ना, जिसको आप स्वीकार कर सको किसी भी प्रपोजल को। रिमेन्स टू बी सीन, यह देखा जाना शेष है। रिमेन्स टू बी सीन का मतलब यह देखा जाना शेष है कि भाई क्या बीजेपी पार्टी कोई ऐसा ऑफर लेके आएगी जिस ऑफर को पंजाब के ये जो किसान हैं ये स्वीकार कर सकें, ये देखा जाना बाकी है। The Congress high command, Congress high command से यहाँ पे मतलब है जो कांग्रेस पार्टी का शीर्ष नेतृत्व है, कैन नॉट, ध्यान में रखना कैन नॉट को हम एक साथ लिखते हैं ना, कैन नॉट अलग अलग नहीं लिखते, can not absolve itself of, absolve के साथ में आता है ऑफ प्रीपोजिशन, एब्सॉल्व का मतलब होता है दोष मुक्त करना। एब्सॉल्व इटसेल्फ ऑफ, यहाँ कांग्रेस पार्टी के लिए कहा गया है कि कांग्रेस पार्टी अपने आप को दोष मुक्त नहीं कर सकती, किस चीज़ से? द मैस, मैस का मतलब है यहाँ पे डिसऑर्डर इन द स्टेट, कि भाई जो डिसऑर्डर है ना, जो अव्यवस्था कांग्रेस ने पंजाब राज्य में क्रिएट की है, उस दोष से कांग्रेस अपने आप को मुक्त नहीं कर सकती। इट डिसाइडेड, कांग्रेस ने डिसाइड किया टू अनसेटल, भाई अनसेटल का मतलब है जो जमा जमाया मामला है ना उसको बिगाड़ देना। Its own government for no apparent, apparent का मतलब होता है बिल्कुल क्लियर, बिल्कुल स्पष्ट रीज़न, कि बिना किसी स्पष्ट रीज़न के कांग्रेस पार्टी ने क्या किया, अपनी ही सरकार को एक तरीके से अनसेटल कर दिया पंजाब में। एंड एलिवेटेड, एलिवेट का मतलब होता है ऊपर उठाना किसी चीज़ को, है ना, एलिवेटेड। एंड एलिवेटेड और टर्न कोट, टर्न कोट का मतलब होता है दल बदलू, है ना, दल बदलू का मतलब है जो एक पार्टी छोड़ के दूसरी पार्टी में आ जाए। A turn coat to lead its state unit, और कांग्रेस ने क्या किया कि एक दल बदलू व्यक्ति को जो है ऊपर उठाते हुए और पंजाब राज्य की कांग्रेस यूनिट जो है उसका प्रतिनिधित्व सौंप दिया। तो यहाँ पे टर्न कोट कहा गया है मिस्टर नवजोत सिंह सिद्धू को।
The party appointed a Dalit Sikh as chief minister in place of Mister Singh. Congress party ने क्या किया, एक दलित सिख व्यक्ति जो है उनको चीफ मिनिस्टर जो है अपॉइंट किया, नियुक्त किया, in place of Mister Singh, Mister Singh की जगह। Which is a bold experiment. तो कांग्रेस ने ये जो काम किया है कि कैप्टन अमरिंदर सिंह को हटा के दलित सिख व्यक्ति को चीफ मिनिस्टर अपॉइंट करना, ये क्या है, एक बोल्ड एक्सपेरिमेंट है, बड़ा ही साहसिक एक्सपेरिमेंट है ये। दैट इज फ्रॉट विथ, और ये जो एक्सपेरिमेंट है भरा हुआ है, फ्रॉट विथ का मतलब होता है भरे होना, फ्रेश प्रॉब्लम्स, और ये जो एक्सपेरिमेंट है कई फ्रेश प्रॉब्लम्स से भरा हुआ है। If it can mobilise public opinion in favour of its social justice politics, Congress के लिए कहा गया है, मोबिलाइज का मतलब होता है एकत्रित करना, है ना, जुटाना, public opinion in favour of its social justice politics, कि भाई कांग्रेस की सामाजिक न्याय आधारित जो राजनीति है उसके पक्ष में अगर लोगों का मत कांग्रेस जुटा लेती है, the Congress can remain in the reckoning, तब तो कांग्रेस जो है पावर में बनी रह सकती है ना। रिमेन, ये जो शब्द आया ना यहाँ पे, to remain in the reckoning, इसका मतलब है बने रहना, है ना, अपनी स्थिति को कायम रखना। The Akali Dal having parted with its long term ally का मतलब होता है सहयोगी। देखो हैविंग पार्टेड विथ का मतलब है अलग हो जाना। The Akali Dal having parted with its long term, long term का मतलब है जो लंबी अवधि से था, कि भाई अकाली दल लंबी अवधि से जो उसका पार्टनर था, है ना, उससे अलग हो गया है ना, कि भाई the Akali Dal having parted with its long term ally the BJP, कि भाई जो अकाली दल है एक लंबे समय से बीजेपी से जुड़ा हुआ था लेकिन अब वो अलग हो गया है। तो Akali Dal is now hoping to gain from the confusion, अब अकाली दल जो है उम्मीद कर रहा है फायदे की, गेन का मतलब है कुछ लाभ प्राप्त करना, फ्रॉम द कंफ्यूजन, कि पंजाब में ये जो कंफ्यूजन की स्थिति क्रिएट हुई है, अराइजिंग आउट ऑफ, जो कि उठ रही है। देखो अराइज आउट ऑफ का मतलब है उठना, है ना, पैदा होना, उठ रही है। Arising out of the crisis का मतलब है संकट, इन द कांग्रेस, कि पंजाब में कांग्रेस में जो संकट की स्थिति निर्मित हुई है उसके चलते जो कंफ्यूजन उठ रहा है, जो कंफ्यूजन पैदा हो रहा है, उससे फायदा क्या हो सकता है, ये अकाली दल सोच रहा है। The Congress has set in motion a series of events, Congress has set in motion, भाई कांग्रेस ने शुरुआत कर दी है किस चीज़ की, अ सीरीज ऑफ इवेंट्स, कई तरह की घटनाओं की, that it is no longer in control of, control of, कि कांग्रेस ने ऐसी बातों की शुरुआत, है ना, ऐसी घटनाओं की शुरुआत पंजाब में कर दी है जिनका कंट्रोल अब कांग्रेस के हाथ में नहीं है।
इट ऑल्सो अपीयर्स, ऐसा भी प्रतीत होता है, है ना, ये जो कांग्रेस है इट ऑल्सो अपीयर्स प्रतीत होती है इनकेपेबल, अक्षम, ऑफ रिकैलिब्रेट। देखो रिकैलिब्रेट का मतलब होता है पुनः से सोचना विचारना, इट्स स्ट्रेटजी का मतलब है नीति, फॉर द स्टेट, कि भाई अपनी नीति पर पुनः से विचार कर सके कांग्रेस पंजाब के संबंध में, है ना, इस मामले में भी कांग्रेस अक्षम प्रतीत होती है। With an untested chief minister, कि भाई ये जो नया चीफ मिनिस्टर पंजाब में बनाया गया है ये अनटेस्टेड है ना, कि भाई ये पहली बार है, अनुभवहीन व्यक्ति हैं ये। तो with an untested chief minister and a conceited, conceited का मतलब होता है अभिमानी, घमंडी, पार्टी चीफ इन कमांड। और पार्टी चीफ कौन है वहाँ पर अभी? नवजोत सिंह सिद्धू। उनके लिए कहा गया है कि वे एक कंसीटेड व्यक्ति हैं, एक अभिमानी व्यक्ति हैं। तो ऐसे हालातों में the party finds itself in an unenviable position in Punjab. तो ऐसे हालातों में कांग्रेस पार्टी जो है उसकी जो पोजीशन है वो कैसी है? वो पोजीशन बहुत ही डिफिकल्ट है। अनएनविएबल का मतलब होता है बहुत ही डिफिकल्ट पोजीशन होना, है ना, पोजीशन इन पंजाब। तो पंजाब में कांग्रेस पार्टी अपने आप को बहुत ही डिफिकल्ट पोजीशन में पाती है। द डेसर्शन, डेसर्ट, देखो डेजर्ट का मतलब होता है किसी को त्याग देना। आप किसी पार्टी में किसी विश्वास में यकीन करते हो उसको त्याग दो आप। The desertion by mister Singh makes its, makes its prospects का मतलब है संभावनाएं, कंसीडरेबली मतलब काफ़ी हद तक, वर्स का मतलब है और भी ज़्यादा बदतर। तो कैप्टन अमरिंदर सिंह जो हैं उनके द्वारा कांग्रेस पार्टी को त्याग देना कांग्रेस पार्टी की जो संभावनाएं हैं उनको काफ़ी हद तक और भी ज़्यादा बदतर बना देता है। While it might be too late, editorial कहता है कि शायद, है ना, चांसेस हैं कि अब तो बहुत ज़्यादा देर हो गई है, है ना, it might be too late to keep the former का मतलब है पूर्व chief minister in the fold, in the fold का मतलब है अपने ग्रुप में बनाए रखना, है ना, कि भाई एडिटोरियल कहता है जबकि शायद अब बहुत देरी हो गई है कि पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह को कांग्रेस जो है अपने ग्रुप में बनाए रखे। द लीस्ट, द लीस्ट का मतलब है बिल्कुल कम से कम, the Congress high command can do, कि भाई सबसे मतलब कम से कम कांग्रेस जो आप कह सकते हो कांग्रेस नेतृत्व जो कुछ कर सकता है वो ये इज टू स्ट्रेंथन, मजबूत बनाना, the hands of chief minister Charanjit Singh Channi, की वर्तमान कांग्रेस के जो चीफ मिनिस्टर हैं पंजाब में चरणजीत सिंह चन्नी, उनके हाथों को और मजबूत बनाया जाए। And not give the impression, impression का मतलब है प्रभाव, और पब्लिक में इस तरह का प्रभाव नहीं जाना चाहिए that he is keeping the seat warm. देखो कीप द सीट वार्म का मतलब होता है कि भाई एक तरीके से कोई दूसरा व्यक्ति सीट पे आने वाला है तब तक आप जो है खाना पूर्ति कर रहे हो, उसको बोलते हैं कीपिंग द सीट वार्म, है ना। कीप द सीट वार्म का मतलब है कि भाई किसी दूसरे व्यक्ति के बिहाफ पे आप काम कर रहे हो या कोई दूसरे व्यक्ति सीट लेने वाला है उसकी जगह आप थोड़ी देर के लिए बैठे हुए। तो इस तरह का प्रभाव पब्लिक में नहीं जाना चाहिए कि मिस्टर चरणजीत सिंह चन्नी जो है ना वो थोड़ी देर के लिए मुख्यमंत्री बने हुए हैं और वे जो है नवजोत सिंह सिद्धू के बिहाफ पे काम कर रहे हैं, इस तरह का इंप्रेशन नहीं जाना चाहिए। फॉर द मैवरिक पंजाब, देखो मैवरिक व्यक्ति हम उसको बोलते हैं जो कि आप कह सकते हो जो कस्टम्स जो चले आ रहे हैं, जो प्रथाएं जो चली आ रही हैं उनको फॉलो नहीं करता। मैवरिक हम ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं जो पारंपरिक नहीं होता, जो बिल्कुल इंडिपेंडेंट होता है, जो उसी तरह से बिहेव नहीं करता जिस तरह से उसका ग्रुप बिहेव कर रहा है। तो for the for the maverick Punjab unit chief of the party Navjot Singh Sidhu है ना, तो कुल मिला के इस तरह का इंप्रेशन है ना, इस तरह का प्रभाव लोगों में नहीं जाना चाहिए कि ये जो अनकन्वेंशनल आप कह सकते हो अनकन्वेंशनल पंजाब यूनिट है कांग्रेस कांग्रेस की जो पंजाब यूनिट है उसमें पार्टी चीफ बनाए गए हैं नवजोत सिंह सिद्धू है ना, इनको आप अनकन्वेंशनल कह सकते हो। तो ऐसा नहीं लगना चाहिए कि बस इनके लिए मिस्टर चरणजीत सिंह चन्नी चन्नी जो है वे काम कर रहे हैं।